नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपका सीईटी का रिजल्ट तैयार है, लेकिन टेक्निकल प्रॉब्लम अभी दूर नहीं हुई है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने NTA में डेरा डाला। बताएंगे साथियों पूरी खबर आपको विस्तार से। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले साथियों, क्योंकि हरियाणा का एकमात्र विश्वसनीय चैनल जो आप तक सबसे पहले सटीक खबर पहुंचाता है। चलिए साथियों अब देखते हैं आज की बड़ी खबर। ये देखिए साथियों, सीईटी रिजल्ट के बाद आपको एक ग्रुप डी एग्जाम से रिलेटेड भी खबर दिखाएंगे, जो हमने कल शाम को ही वीडियो बनाकर आपको बताई थी कि आपका एग्ज़ाम मार्च में होने वाला है और अब उसकी डेटें भी सामने आ गई हैं। ये देखिए साथियों, परिणाम जारी नहीं होने से एचएसएससी चेयरमैन ने भी नाराज़गी जताई है और रिजल्ट आठ या नौ जनवरी को संभावित है। सभी अड़चने दूर हुई, सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक जोड़ने के कारण हुई है देरी। यानी कि हरियाणा सरकार ने और साथियों जो ग्रुप सी की पहले बत्तीस हज़ार भर्तियां बताई जा रही थी, अब ये आंकड़ा छत्तीस हज़ार चार सौ उनचास का हो चुका है, क्योंकि हम पहले ही बोल चुके थे कि बत्तीस हज़ार जब पद वापस हुए हैं, सॉरी बत्तीस हज़ार नहीं अट्ठाईस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार जो पद वापस हुए थे तो वो पद अब बढ़कर आएंगे और इसी कारण साथियों ये पद अब छत्तीस हज़ार चार सौ उनचास हो गए हैं। एसएससी चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी ने नेशनल टेस्टिंग एजेंसी में डेरा डाल दिया है। परिणाम में देरी होने से आयोग के अध्यक्ष भी नाराज हैं। सीईटी का परिणाम आठ या नौ जनवरी को संभावित रूप से जारी हो सकता है। कन्फर्म तो साथियों आपको पता है, इससे ज़्यादा और क्या कहें। अध्यक्ष ने दैनिक सवेरा को शनिवार को बताया कि आयोग के चार प्रोग्रामर पहले ही NTA भेजे हुए हैं। उसके अगले दिन आयोग के सचिव विराट सिंह को भी भेजा गया था। उन्होंने बताया है कि अब वे स्वयं भी NTA पहुंच गए हैं और बताया कि चूंकि सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक सीईटी की लिखित परीक्षा में जोड़कर सीईटी स्कोर घोषित होना है, उसी को लेकर साथियों ये लेट हो रहा है, क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम ही सामाजिक आर्थिक मानदंड में तो बहुत सी टेक्निकल प्रॉब्लम है, आपको भी पता है। और जिनकी सामाजिक आर्थिक मानदंड के नंबर नहीं है उनका तो सीईटी का स्कोर ही जारी होगा, इसमें तो कोई बड़ी बात ही नहीं है। लेकिन साथियों जिन्होंने सीईटी की परीक्षा दी थी मगर NTA इन अंकों के अनुसार रिजल्ट तैयार नहीं कर पाया था, इसलिए आयोग के प्रोग्रामर भेजे गए हैं। रिजल्ट तैयार है, सिर्फ प्राइवेट एजेंसी से मिलान करवाना है। तो साथियों हो सकता है आपका एक दो दिन और ये रिजल्ट लेट हो जाए या फिर कभी भी आ सकता है, क्योंकि चेयरमैन साहब कह रहे हैं कि आयोग के चारों प्रोग्रामर ने NTA के प्रोग्रामरों के साथ बैठकर सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों को कैटेगरी अनुसार स्पष्ट करवा दिया है। उन्होंने बताया है कि शनिवार को ये अंक सीईटी के अंकों में जोड़ दिए जाएंगे, मगर अब NTA एक प्राइवेट एजेंसी से मिलान करवाना है। यह एजेंसी आठ जनवरी को मिलान कर सकती है। अब सभी अड़चनें दूर हो गई हैं।
उन्होंने बताया कि अगर मिलान 8 जनवरी को हो गया तो 8 जनवरी को रिजल्ट घोषित हो जाएगा और अगर मिलान 8 जनवरी की रात तक नहीं हुआ तो 9 जनवरी को रिजल्ट घोषित हो जाएगा। यानी कि जो 10 जनवरी से पहले पहले उन्होंने ही रिजल्ट आने की बात कही है, वो तो साथियों अभी भी वो अपनी बात के ऊपर कायम हैं। NTA से नाराज़ है क्योंकि NTA ने बार बार अपनी तारीख पर रिजल्ट घोषित नहीं किया। साथियों, जो तारीखें दी जा रही थी ये NTA की तरफ से दी जा रही थी, इसीलिए चेयरमैन साहब नाराज़ हैं कि NTA की तरफ से जो तारीख आ रही थी वो अनाउंसमेंट कर रहे थे, लेकिन अब उन तारीखों के ऊपर रिजल्ट नहीं आया है। भोपाल सिंह जी खत्री ने बताया कि उन्होंने प्रदेश सरकार को भी NTA से नाराज़गी की जानकारी दे दी है। अध्यक्ष ने कहा है कि अगर अकेले NTA CET का परिणाम आयोग को देता तो आयोग स्वयं सामाजिक आर्थिक अंक जोड़ लेता, मगर यह फैसला हो चुका है कि NTA ही सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक जोड़कर सीईटी का स्कोर जारी करेगा, इसलिए ये अंक NTA को दिए, मगर NTA ने पहले कभी इस तरह अंक नहीं जोड़े हैं। तो साथियों, ये सरकार तक भी मामला पहुंच गया है क्योंकि सीईटी का रिजल्ट अगर एचएसएससी को दे दिया जाता तो एचएसएससी सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक जोड़कर और ये रिजल्ट जारी कर देती। आयोग के पास ग्रुप सी के तीस हज़ार तीन सौ उनचालीस पदों की जानकारी आ चुकी है, 110 पदों की जानकारी बकाया है। यानी कि साथियों, इनमें अगर 5000 पुरुष और 1000 महिला पदों के जो नियम विभाग से अभी तक नहीं मिले हैं, अगर ये पद भी जोड़े तो ये छत्तीस हज़ार चार सौ उनचास पदों के ऊपर भर्ती प्रक्रिया शुरू होनी है। इसके अलावा टीजीटी के सात हज़ार चार सौ इकहत्तर पदों का मामला भी स्कूल शिक्षा विभाग के पास लंबित है, मगर इन पदों पर भर्ती एचटेट के पास उम्मीदवार आवेदन कर सकेंगे। टीजीटी के लिए सीईटी की आवश्यकता नहीं है। अगर टीजीटी के पद जोड़ लिए जाएं तो तैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस पदों पर भर्ती होनी है। तो साथियों, आपको भी पता होगा पहले ये पद कम दिखाए जा रहे थे, अब बढ़ा दिए गए हैं। साथियों, कल शाम को एचएसएससी द्वारा एक टेंडर का नोटिस जारी किया गया था, तभी हमने बता दिया था कि मार्च में आपके एग्जाम की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि एग्जाम डेट तो साथियों ये इसमें बताया गया है कि चार पाँच या फिर दस ग्यारह को मार्च में आपका एग्जाम ग्रुप डी का संभावित है, लेकिन अभी तक NTA की तरफ से लिखित में नहीं भेजा गया है। लगभग ग्यारह लाख उम्मीदवार ने ग्रुप डी सीईटी के लिए पंजीकरण कराया है, इसलिए सभी की नज़रें ग्रुप डी के सीईटी पर लगी हुई हैं। सरकार ने ग्रुप सी और ग्रुप डी पदों के लिए जो सीईटी जरूरी कर दिया है। आईटीआई अनुदेशकों का लंबित परिणाम तैयार है, लेकिन जब प्रोग्रामर लौटेंगे तभी यानी कि 10 जनवरी के बाद आपका रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा, जो भी बची हुई कैटेगरी है। ऐसे ही साथियों और भर्तियों से रिलेटेड भी अगर आपको जानकारी चाहिए या फिर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।